नमस्कार मेरे प्यारे प्यारे भगतों। आज मैं आपको ऐशा वशीकरन टुटका बतलाने वाला हूँ। जिस भी स्त्री को आप चाहते हैं। च्यूपी महिला को आप चाहते हैं। वो आपके प्यार में तड़कने लगेगी। ये सिंदूर से वशीकरन है। सिंदूर में ये एक चीज डाल दे और इस मंत्र को बोल दे। तो इस तरी आपके प्यार में पागल हो जाएगी। दिवानी हो जाएगी। आप से मिलने के लिए तड़पेगी। तो आईए हम बताने चाहर हैं कि इसकी प्रक्रिया कैसे है। ल बार में ही असर दिखलाता है। तो हमें सिंदूर लेना है इस प्रकार से और काली मिरिच के पांच दाने लेने हैं। इसको करने के लिए आपको सिंदूर और काली मिरिच के पांच दाने लेने हैं। जिस भी महिला को आप चाहते हैं। उसका नाम लेना है। उसका खयाल कर और इस मंतर का उच्श और करना है। ओम्हें क्लीम् चामुन्डा बिच्छे नमा करके आप उस तरीका ध्यान करना है। इस मंतर को आप 21 बार बोलना है और एक लाउंग के उपर फूक मारनी है। और सिंदूर में छोड़ देना है इसी प्रकार से फिर से काली मिर्च लेनी है उस महिला का ध्यान करना है और फिर से कहना है ओम हेम क्लेम चामुंडाय विच्छे नमा इस प्रकार से फूक मारने के बाद में काली मिर्च छोड़ देना है आपको हर एक काली मिर्च पे 21 बार मं इस प्रकार से अब इसे आपको पुड़िया बनानी है इस प्रकार से ध्यान से इसलिए बोलता हूँ इसके बाद की प्रक्रिया कैसी होगी वो बतलाऊंगा यह जैसे ही आप करोगे आप जिस इस्तरी को चाहती हैं कितने भी दूर रहने दो वो इस्तरी आप के लिए तड़पने लगेगी चाहे वो आप से रूठ चुकी हो आपके पास फिर से आएगी वो आपको कॉल करने के लिए बेचैन हो जाएगी तो ये वसीकरन टुटका करने के बाद में आप इसे कुवे के अंदर डाल देना हैं कुवे के डालने के बाद में चुप चाप आप घर पर आ जाएए और सुबे तक चमतकार देखिए ये सिंदूर और काली मिर्च का ऐसा चमतकारी टुटका है जिसे करते ही आपकी प्रेमी का आपके मिलने के लिए तडपने लगेगी ऐसे चमतकारी उपाय टुटके देखने के लिए हावारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब जरूर करके रखना धन्यवाद भक्तो